वाहे गुर्जी का खालसा, वाहे गुर्जी की फते, साधा हुंदा विशा दस्वन्त है, इस विशे लिए साधे कोल प्रफेसर मंजीत कोर जी, गुर्मत प्रफेसर ने, अमरसर्थ शहीद सिख मिशनरी कॉलेज विच ये पढ़ाउंदे ने, ये में रिलिजिन कीता है, में हिस्ट्री, सिख हिस्ट्री, में पंजाबी, और तेरा साल तों गुर्मत दियां कलासा ले रहे ने, गुर्मत परकाश विच और गुर्मत ग्यान जड़े ऐसी बारस्टाल भी लगाए ने, इना विच अकसर इना दे आर्टिकल होंदे ने, ये आज दा ये विशा करनगे, दस्वंत दा संकलब सिख्खी विच एक बड़ा महत्वपूरन संकलब है, लेकिन जिस तरह सेवा दा या होर असी अथे गल्ला कीतियां, नाम सिमरं दियां, तह ये दस्वंत दे संकलब विच भी जो साठे असी देख दियां के साठी कुमी दस्वंत नो किस तरह असी उदे विच विचर रहे हैं, उदे विच भी सानो देख दियां, जद बड़ियां प्राब्लम्स दिख दियांने, दस्वंत दा सही मैने विच फिलोसफी की है, दस्वंत दे पिछे सिदान्त की सी, दस्वंत दे पिछे मैसिज की, उसनो समझें ल और भारती धर्मादे विच जिस चीज नो दान केंदें दान उदा बड़ा महत्व दान दी जा जो तो मैं गाल करदां बहुत महत्व दस्या गया है और दान दी ए प्रथा वैदिक काल तो चल दी आ रही है देवी देवतिया नो खुश करन ली समगरी दा दान मननो समिर्थी अनुसार पुजारी लोकां तो जेकर जवाब जबरदस्ती दान वी लवे प्रीस्ट क्लास ताउदा विरोध ना करो ऐस तरा दिया प्रंप्रावास नो देखन नो मिल दिया ने दान दे नाम ते आम लोकां दा सोशन भी अगर असी इत्यासक तो उरते देखिए और आज भ कई वरी अखबारां विच पढ़ लेया कि कोई कामनी हो रहे तो जेड़े कई आदिया बलीयां चड़ा दितीयां जान दियाने तो दुनिया दे हर धरम दे विच कोई ना कोई बुनियादी सिधान्त जेड़े आओ फिलासफी नाल सबंदत हुंदा है ता सिक धरम दी गाल क किर्थ करना नाम जपना और वंड चकना किर्थ करना और वंड चकने तो जेड़ी दसवंत दी जेड़ी गाला है चली है फिर सरबाददा पला करना तो वंड चकना ते सरबाददा पला इदे विच विच वे दसवंत दी फिलासफी कहलो सिधान्त कहलो जेड़े निकली है औ झाल चुछ आपर सारगिया आपने मननन वाले आरा इन आयाई यदा सिहट और लेना हनदास से नहीं आपने शबदेश एर्डियाए्टन know respecting यकात एक्पलस्री कर्यों। उस से तर्णासरबद दे बले लई उस पनख़ता दे बले लई तन मन अटे दन दे जड़ा योगदान दी गल उ किती ज़ी हुई है और दस्वंथ उस योगदान दा एक रूप है दस्वंत एक बड़ा निवेकला ते नियारा संकलप है दान और दस्वंत विच बहुत फरक है दान किसे नूँ मदद बज़ों दिता जान दै और दान देन वाले दे मन विच बड़ी वर एगो आजन दिये प्राउड आजन दै दान लेन वाला जड़ा है दान देन वाले दे विच स्पिरिटी कंपलेक्स आन दिया संबावनावा हों दियाने और पर गुर्मत विच इस समस्यानों बड़े ही सुंदर ढंग नल और बड़े बड़े प्यारे तरीके नल इसनों निजट्या गया है और हरेक नू उपदेश दिता है कि किसे नू दान देन दी बजाए गुरू नू दस्वंत देओ गरीब दामू गुरू दी गोलक ए आम असी जदों ए कर दिया पर सिक्खी विच एक गल है दान शबद पर चलतना जरूर है पर इस शबर प्रति सतकार नहीं है सिक्खी विच क्योंकि दान लेना या देना ए सिख दे सुभा विच नहीं है गुरू रानक साब तो एक लेर चली और जदों ए लेर एक संस्था बन गई पहली गाल तक गुरू रानक साब ने सिरफ आत्मक या स्पिर्चुलिटी दी गाल नहीं किती लोकां दे जिरियां दूसरी यां जरूरता दी भी गाल उना ने समझी दरमशाल और संगत दा जड़ा एक कंसेप्ट दरमशाल तो बाद इज गुरुद्वारे बन गई जदों एक कंसेप्ट गुरू नानक साब तो शुरू होया फिर लंगर दा सब कंसेप्ट जड़ा है उदे लिए जो जो सुविदावा चाहिए थी उसलिए जड़े मननवाले नोक्तों जड़ी जदों संस्था बन जान दी है उदों सानू पैसे दी ज़रूरत पहन दी है या जड़ी मेटरलिजम दी ज़रूरत पहन दी है उसलिए फिर एक कंसेप्ट दी और तुसी देखो ता बाइकान सि landsca बे दी गुर्दवारे दी डैफिनेशन है थे गुर्दवारे वेच पाटशाला भी होए गुर्दवारे देवेच दौ़ा कानन भी होए गुर्दवारे वेच यात्री नवास भी होए इस सारियां चीजानों चलान लई दसवंत दी बड़ी जरूरत जो है ओसी गी और तुसी अगर पराना इत्यास देखो गुरू साब ने जिना थामाते पानी नी सी होते खूब नवाए इवन गुरू साब ने किन्ने ही जड़े शेहर वसाए उना शेहरां देवेच गोईंदवाल साब है अमरत साहर, नंदपुर साहब, कीरतपुर साहब जिसना सिरफ होते शेहरी नीवस है उना थी एकोनमी दा, उना था काम करन दे जड़े वसीले ने गुरू साब ने, ओवी जड़े ने जड़े करन दी गाल की थी तो दस्वंत दी जड़ी गाल संस्थक तोड़ते इंसिचूशनल तोड़ते साधी कोम देवेच जड़ूर आगई, लेकिन किते ना किते जड़े दस्वंत दा कंसेप्ट है, उसनो जिस सोच ना लिया, जिस फिलोस्वी करन दस्वंत कंसेप्ट शुरू किता गया सी, वह उन वाइलेट हो रहा है, उसी सिरफ ते सिरफ पैसे नो गुर्दवारे देते थे बड़ी बार जिकर हो चुकिया है, कैसी सिरफ लंगरां तक सीमत कर देता है दस्वंत दा असल जो है, कंसेप्ट है की गुरू साब की चांदे सी दस्वंत दा एक क्यों कंसेप्ट कीता गया उस बारे मैं प्रोफेसर मंजीत को और जीनों बेंती करांगा क्यों आज गाल करांगा जो सिखी दा में सिदांत है जो सिखी दा में कॉंसेप्ट है उन्नों जेकर एक डैफिनेशन दे विच जाएक तुक दे विच जानना होवे थे उदली सब तो वाजब जो तुक है वह किव सच्चारा होई है किव कूरे है तुटे पाल कि इस जेड़ा संसार है जो मनुख जदों इस संसार दे विच होंदा है उँ अग्यान नी होंदा है उसनों नहीं पता कि मैं इस संसार दे विच जिवना किवे है उस जिवना किवे है उस जिवना किवे है उस जिवना किवे है अननों सच्यार, जिन्दगी दा सच्यार, जी वंदा नाम के किस्च्यार अच्ग, गुरूस साभ कीनने कि कि में सच्यार हुई है जरी सडे अन्धे अंदर एक कूड दी पाल है, एक हमे दी में, में दी, अनों की में तोड़िया जावे इता जुआब दे रहे ने हुकम रजाई चलना के हुकम दे अनुसार चलना इता मैं थोड़ी जी इन्नों एक्स्प्लेइन करां के जिन्नी वी काइनात है ओ सारी दी सारी हुकम दे विच चल रही है कुदरत दा पसारा हवा है, पाणी है जिन्ने वी ओ दे खुकम दे विच चल दे पहने क्योंके खुकम रजाई चलना नानिक लिखिया नाल इते नाली केगा हुकम मने होवे परवान सोखसमे का महल पाई सी के जिड़ा हुकम दे पहली गल हुकम दे जान दे के हुकम की है जो एक गुरु दा हुकम है एक गुरु हुकम करदा पे है उस च्यार बान नमस्ते करदा पे है के तो उच्चा किवें जाना है अपनी जिनकी नो उपर किवें चुकना है उसलिए हुकम मने होवे परवान सोखसमे का महल पाई सी ओ खसम दे दर नो जान लेंदा है के असल विच उस परमात्मा दर्बार की है एस साथे सिख इजम दी जेरी केंदरी पाव एनू कहलो के इतों साथे सिख इजम शुरू हुंदा है साथी स्टडी शुरू हुंदी है होन सच्यार मारग ते चलन दे ली जेरे रस्ते ने जरे कुछ पैंडे ने वेखो जदो असी किसे मंजलते जाना हुंदा है उदली पैंडा ते करना पैंदा है दली तों बंबे जाना है उदली कुछ स्टे ने ता नुकी ते रुकना पैगा रुक रुक के चलना पैंदा इससे परकार ही ए जो खसमे का महल खसम दे मेल तक पहुंचना है उदली जिंगी दे कुछ पढ़ाने इदली जेकर इस संसार दे विच इस गुदरत कैनात ने जो कुछ बनाया है 84 लाख जुना दी गिंडती आई है एक इदली वरतिया सिंबल वरतिया 84 लाख वद भी सकतियाने काट भी सकतियाने 84 लाख जुना दी गाल आई है 84 लाख जुना दी गाल आई है यह दा एक मकसद है यह दा मकसद की है उस परमात्मा नो मिलना है उपर उस परमात्मा नो मिलना एक टांग है एक दुद्ध नो जाग लगाई जान दी कि ओ कड़न है ज़रा एक स्यानी औरत है उस दुद्ध नो पहला गरम करेगी कि फिर उन्हों जाग लगाए कि उन्हों एक रिड़केगी ओधा एक टांग है जेकर आसे सिद्धा ही दूद्धे विच्छों मखण कड़नां गे ते कदाचित भी ओ बारनी आएगा पंडा तो बैस तूप देवा तो दूद्धे को जाओ पहला उस पंडे नू तो वो फिर जाग लगाओ फिर उन्हों रिड़कना क्योंके हरका बिलो ना बिलोव मे ले पाई सहज बिलोव जैसे तत न जाई फेर उन्हों हौली हौली रिड़किया जांदा है रिड़कन भी टांग यहा फिर मखं ते मखंदे रूपविच के उसाठी सामने होँदा ऐसे परकार ही सरफ झीवन ओधा दर तन्यमता दर राखसे क्रणी पूंस पूर प्रु Gentleman IIT अले चीवन होसे किरथे लिन grabbing में घरजने लाखयर है कि जिन्दगे तर रुजगार जैने साघी समाज कलोर और ले वास्ते ऐक दर रही जोने तेरी पनहारी इस तरती मैं तेरी सिकदारी सिकदारी दा अवर जोन के जिन्यावी जुना ने इस तरती दे उते ओ मनुख निया पानी हारने पाव के मनुखता दे अदीन ने ते ओना जुनिया तो उपर सिर्दार कौन है सिकदार कौन है मनुख है इस मनुख ने एक पशू ज पंझए वी आहार खानदा किला जुगती अनको सेपार नाल अपने बच्चावह अपने बच्चो पंझणी पर कोज पंझा बच्या पंची ने अपने बच्चियां की क्या नाल पाली पर दिखे जरी अवर जोन तेरी पनहारी स्तरती में तेरी स्तिकदारी दोपावे मनोख ने अपना पेट भी पर नार लोड बन्दा दा दुस वंद दा जरा कौंसेप्ट होंदा है के सब्चा जिवाल जिवाईन तु किसे ना दिसे बाहरा जियू एदा जरा एक पासा है और स तो इता जी वालता दे विच ़ोंडा है सारे एक बराबरता दा जरा अधिकार है और दसwangद तो शुरू हों है कि गुरू साब ने दसwangद दी जरा एस संस्था चलाई सी इसओर से विच बराबरता दे लिए समाजक बराबरता दे लिए वेखो जदो नदीदा जल चलदा पे आए वगदा पे आए वेंदा जा रहे है वो नीर है वो जल है वो पवित्र है वो साथी वर्तों जोग है वो पीन जोग है असी पहला पानी जीओ है उन्नों कहने हैं जित हर या सब कोई जो वगदा पे आए पर जो पानी खड़ा हो जाएंदा है एक दो चार मिने खड़ा रेंदा है और पीन जोग वर्तन जोग नहीं रेंदा हो जिछ बढदबु आ जाएंदी है एज़ाए माया है इस नूमी में लिआ गया है जल्दे नाल क्योंके माया गुज्रान है जदो माया खड़ी हो जावेगी फिर ए ओहीं जिमें एक पानी बदबु मारता है उसे तरह ही एदा जिरे नुकसान होने शुरू हो जानगे इसे करके गुरु सामने एजरा दस्वंद दा एक कॉंसेप्ट है जिरे एक संस्था है दस्वंद एक संस्था है इनों संस्था दे तो पिच स्थापत कीता है दस्वंद दा अर्थ है अपनी आम्दन दा दस्वंद पाग दस मास शबत तो बने आ है जिरे आप आवे कि अपनी कमाई दा दस्वंद क्तरम अर्थ खर्च करनू दसवंद किया जंदा सी। हून इते ज़्राक थोड़ी जीती हासवाल गाल करांगी, के गुरु नानक साब ने किसे नू ए नी क्या कि तुसी किर्थ करो। उन्हाने पहला आप किर्थ किती ए। उन्हाने ये ने हत्थी किती है। क्योंके काल खाए किश हथों दे, नान करा पशाने से, उनना ने किसे नू उपदेश देन दी बजाए, पहला करतार पोर दे वेच आप किर्थ करके, सिख्खा नू, जहां जरे उनना दे अनुआई सन पामेओ, कोई भी सन, उनना नो खुद किर्त करना, किर्थ करनी सिखाई ह एदे विच थोड़ा जावादा करां, कि अज पूरे वर्ड दे वेच, पंजाबी जहां सिख्खा दा, एगोण जानेया जान दा है, कि सब्तों वाद मेंती ने, क्योंके किर्थ करनी जड़ी गुरू साब ने सनू, हथी किर्थ करनी, करतार पोर दे विच जड़ी खेती कर दे ने, जरी ओदी उप जाए, ओदी लंगर चला रहे ने, एथे एक इतिहास पड़ता खादा ओ कि में, क्योंके जरे पहले साद सन, जा तार्मक आगू सन, ओ लोकां को लो मंग के खान दे सन, गुरू पीर सदाए, मंगन जाए, गुरू साब केंदे तांके मूल ना लाग ये पाए, गेन दे उनना दे पहरी ने, पैरी नी लगना, जो अगुरू पीर सदाए, ते लोकां दे करा चामन जाए, एथे दुनिया दे इतिहास दे विच नमा इतिहास दिए, कि ओ गुरू जरे लोकां दे कोलो मंग मंग के खान दे सन, और लोकां न उर जा रहे ने, का लंगर देवेच किमे हत्ति किर्थ करके तुसी त्यासतों वाकवों के कतार पुर वीच खेती करके और संक्तानू खोद लंगर कौन दे पहने गुर्णानक साब तो लेके गुर्ण अंगर देव जी ने एदे वेच दुजा वादा जो किता है पहली गल शुरू होगी है किर्ट दी दुजी गल शुरू होगी विद्या दी जरी एदे नास बन दोता है गुरु साब जी ने खडूर साब दे वेच एक पाठ शाला अराम कर दिती है गुर्णानक साब दा पाई गुर्दास ने जला जिकर कीता के करकर अंदर तर्मसाल होवे किर्टन सदा विसोवा होन करकर दे अंदर हार एक सिख़दा कर्मसाल होवे करकर अंदर तर्मसाल होवे किर्टन सदा विसोवा इदा अर्थ है कि हार एक सिख़दा कर तर्मसाल होवे किर्थ जड़ी करनी है ओ तरमदी करनी हैー,' हो़ै किर्थ जड़ी है ओ गुरु साभ ने करनी है' गुरु अंगल साभी जी ने कदूर साभ गुरु अमरदास जी ने अपने समय दे उते पाणी दी दिकत दूर करने ली बॉलियां बनाईयां, फिर बाई मंजियां ते पविंजा पीडे, सिख परचार दे ली उनना दी स्थापना कीती, होन एथो ताक करतार पर खडूर साब ते गोईंदवाल तेन सिखी दे जरे अधर ने बन चुके ने, उनना उन चलों दे ली जरा इते गुरु सहबान दे कोल कोई वड़ी जायदात नहीं, क्योंके गुनानक साब दे पिता ने उनना कोई जायदात नहीं सिख बड़ी वड़ी दिती, के तुहीं जाके एक नगर वसालो, असी सारे संसार कां, सानो पत है कि असी एक करब नोंदे ली सारी उमर बतीत कर देने हैं, पर एक शेर वसोना, शेर दे विच हर सहूलत दे के उते वसेबा करना, बड़ी वड़ी सोच सी, क्योंके जैकर तुसी तरमदा इतिहास पड़ो, तो जो इतिहास, गुरु गरान साब जासे को गुरु सहबान ने सिर्जिया है, और सब तो नवेक लाते, सब तो उतमताई वाले पासे जान दा, फिर ए परचारक जेरी मंजिया ने, पीड़े ने उनना दी स्थापना हो चुकी है, अगले पासे गुरु रामदासी ने सब तो वड़ा सिखी दा के अंदर अमरसार दी जेरी स्थापना है, किती, कोई पांचसो एकर जेरी जमीन है, और मुल लई गई, उस तो बादा जेरी जमीन है, ओदे विच होर बादा, एदे विच बविंजा परकार दे जेरे किते ने, उनना नू, उनना दे लोक जेरे सी, उनना नू उत्थे वसाया गया, गुरु अरजन देव जी तक भी जेरे खूँ ने, इसे तरही गुर्गोविन सिंग जी तक, तकरीबन आठ दास जेरे शेर ने, उनना दावसेबा जड़ा होया है, और दसवांद तो होया है, तो दसवांद ले ओंदे कौन सान, गुरु के जेरे मसंद जहां पर चारक स्थापत किते हो है सान, और गुरु क दित्ती जान वाली चीज, होन जेरा दाननी है, ओ उपर जानता है, पर गुर्मत ने दाननी किनू मंगया है, ददा दाता एक है, सब को देवन हार, देंदे तोटना आवई, अगंत पर पंडार, जेरा दाननी है, ओ दान का रहा है, ओ दाता है, जेरा मंगन वाला है, ओ मंग फढ़ांतर खाहिंग अधिनियन दीन दार आरहा है तो थे धाते डात की हाथ आपने जिस पपावेधस दीन धीन है के अ जरी यहां धाता ऐए ओ दे रिया है खिन के के दाता है औह अपैसर तो अकालपुर्क है पर जो मंगता है ओ सिक्ष्षिक को और मंगता है दिननन Always दोज़िकाल है कि ये दो जमातां सि एक दान लेंवाले एक दान देन वाले अपर नाख परीद नहां कीताँ और पेदा करता है गूर्मत ने दाता अकालपुर्खनों मनने है ते ज Lor speeches कुछ करता है वे क्तिता करियर नीध कर्म कर दियूंपर लेफ़हिए अरढboo कर दान लेफ़ करते है थिस सदार्बर करती काल लेम जैनड़ 맞़ 경찰 कर सिख है वो इस सारे समाज नो सारे संसार नो अपना समझ दा है ते उनो खुश हाल करन दे ली उस समाज नो बहतर करन दे ली उन उच्चा लेके जान दे ली ओधी चड़ती कला दी अरदास करदा है ते अरदास करन तो पहला ओएक किर्ती क्योंकि जरा किर्थी होएगा ओदे अंदर नाम दी उपज नाम दी चिनक लगेगी जदो नाम दी चिनक लगेगी तो सरबत दा पला मंगन दी जरी पावना है ओदे मांदे वी चाहेगी ऐसे परकार ही ओपनी अरदास देवेचे समुची जरी साधी समाजक जीवन देवीच जिनने भी परसन ओदे ने ओना दी चड़ती कला दी अरदास जो है ओव सिख कर दा है अगली गार के दस्वंद दे रही गुरू साब तो लेके सिख तरमदा जो इतिहास चल लिया खार्मी सदी दा ओदे विच भी दस्वंद प्रता जड़ी एस संस्ता है ओ लागू रही मा राजर जी सेंग दे समय मारा जाने काफी सारियां जनियां जगीरा सन ओ गुर्दवारा सहबान दे नाम लगवा दितियां कारण सी के जनियां लोडाने मुख ओ एदेनाल पूरियां हुंद दियां जान पर एदेनाल इस समय गिरावट आई के दे कारण दस्वान दे कारण क क्योंकि आज भी जेकर गुर्दवारे विच फसाद पैंदेने ओधा कारण माया है गोल कांदे पिशे चगड़े हुंदेने गोल कांदे पिशे आपसदे विच विरोत आवादी है मसंद प्रथानू खतम करना जो कारण सी ओ एही सी के मसंद खोद जरेसान एक इस माया दे कार अधि वर्तों नू कुछ वर्तों करके यही सई टंग नाल वर्तों ना करके ओनाने इनननू निजी जय दादा बना लिया ते एदे नाल ही गुर्दवारे दे विच बड़े प्यानक जड़े साके ने ओभी वापरे जिन्ना दा एक वक्राइथियास है